वो योजना का नाम बदल देते हैं, स्टिकर नया लगा देते हैं। देश में एक बात, आप आप हैरान हो जाएंगे, गरीबों को अनाज देने के लिए one nation one ration card Supreme Court को हुक्म करना पड़ा। क्यों? क्योंकि डबल इंजन सरकार उस राज्य में नहीं थी। देखिए, पीएम किसान सम्मान निधि में यहां Karnataka सरकार चार हजार रुपया अपनी तरफ से भी जोड़ रही है, भारत सरकार छह हजार रुपया दे रही है, राज्य सरकार चार हजार रुपया, दोनों भाजपा की सरकार।
ଏଇଠି ବସିଛି।
किसान को क्या मिल रहा है? दस हजार रुपया मिल रहा है। तो हुआ नहीं डबल लाभ। आप देख रहे हैं कि बीते नौ वर्षों में भारत दुनिया भर के निवेशकों के लिए महत्वपूर्ण केंद्र बना है। रिकॉर्ड निवेश भारत में हो रहा है। डबल इंजन सरकार के कारण इसका बहुत बड़ा लाभ Karnataka को मिला है। अगर यहां ऐसी सरकार आएगी जो बात बात पर केंद्र सरकार से लड़ती रहेगी, योजनाओं को रोकती रहेगी, जनता जनार्दन का जो भी हो जाए उनकी राजनीति चलते रही, अगर यही हुआ तो सारे इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स को वो लटकाती रहेगी।
ସାଢ଼େ ଏଗାରଟାରେ ଯୋଉ ସିଝା
हम रोड बना चाहेंगे, वो जमीन संपादन का काम ही धीरे धीरे करेंगे, तो कैसे निवेश आएगा? निवेश नहीं आएगा तो Karnataka में नए रोजगार कैसे बन पाएंगे? यानी डबल इंजन की सरकार का न रहने पर जनता पर डबल मार पड़ती है। और आप देखिए, आप सामान्य नागरिक से बात करते ये भी बता सकते हैं कि देखो भाई ट्रैक्टर है, हम बहुत बढ़िया काम करता है, लेकिन ट्रैक्टर का एक पहिया आप मारुति कार का लगा दें तो बताइए वो ट्रैक्टर चलेगा क्या? किसी के काम आएगा क्या? वो खुद ही अपनी उसे बर्बादी करेगा कि नहीं करेगा? जैसे एक ही प्रकार की व्यवस्था गति तेज देती है, वैसे ही डबल इंजन की सरकार गति तेज देती है। छोटी छोटी बातें लोगों के साथ बैठ करके समझाइए, मतदाताओं के साथ चर्चा करके बताना चाहिए और बूथ लेवल पे बताना चाहिए। लंबे लंबे बड़े भाषण करने की जिम्मेवारी जिसकी है वो करेंगे। हम कार्यकर्ताओं को तो बूथ को ही जीतना है और बूथ पर ही हमारी शक्ति हमें लगानी है, तब डबल इंजन सरकार का असली मतलब समाज लोगों को आ जाएगा। साथियों, जब भी भाजपा को सेवा करने का मौका मिलता है तो विकास की स्पीड और स्केल दोनों बढ़ जाती है। अब जैसे कुछ पार्टियां कह सकती हैं कि वो जब सत्ता में थी तो वो भी आवास से जुड़ी योजनाएं चलाती थी, तो ऐसे में भाजपा अगर आवास से जुड़ी योजना चला रही है तो उसमें नया क्या है, ऐसा बोलते हैं। इसका ही उत्तर है स्पीड और स्केल, सोच और अप्रोच। अब मैं आपको बताता हूं कि आवास योजनाओं में हमने क्या बदलाव किए। मैं ये छोटी छोटी बातें इसलिए बताता हूं कि आप कार्यकर्ताओं को मतदाताओं के बीच जाकर के बताने में सुविधा हो जाएगी। दो हज़ार चौदह से पहले की योजनाओं में एक घर बनने में तीन सौ दिन लगते थे। अब हमारी योजना में सौ दिन से भी कम समय में घर बन जाते हैं। पहले घर का आकार बीस वर्ग मीटर होता था, अब घर का आकार पच्चीस वर्ग मीटर होता है। पहले की योजना में एक घर को सत्तर पचहत्तर हजार रुपए की मदद दी जाती थी, अब यह मदद एक लाख तीस हजार रुपए यानी करीब करीब डबल कर दी गई है। इससे भी बड़ी बात यह है कि ये पैसे अब सीधे लाभार्थी के बैंक अकाउंट में भेजे जाते हैं। कोई बिचौलिया नहीं, कोई कटकी कंपनी नहीं। पहले की आवास योजना में लाभार्थी की पसंद का बिल्कुल ध्यान नहीं दिया जाता था। हमारी सरकार की आवास योजना में घर उसमें रहने वाले परिवार की पसंद के हिसाब से बनता है। पहले की आवास योजना में चार दीवारें खड़ी करके घर देने का दावा किया जाता था। आज घर, बिजली, नल से जल, टॉयलेट, एल पी जी कनेक्शन जैसी अनेक योजनाओं को साथ साथ दिया जाता है। मैं आपको स्पीड और स्केल का एक और उदाहरण देता हूं। देश में देखिए, हेल्थ कितना महत्वपूर्ण विषय है, आरोग्य कितना महत्वपूर्ण विषय, लेकिन कैसे हाल रहा देश में। पहला एम्स उन्नीस सौ छप्पन में शुरू हुआ। कांग्रेस ने उसका भरपूर श्रेय लिया, ढोल बजाते रहे बजाते रहे बस। लेकिन दूसरा एम्स कब शुरू हुआ? पहला तो छप्पन में बना, दूसरा कब शुरू हुआ? इसके बारे में कांग्रेस कुछ नहीं बोलती है, मुंह पे ताला लग जाता है। आपको जानकर के हैरानी होगी, दूसरा एम्स बनने में करीब करीब पचास साठ साल लग गए।
वर्ष दो हज़ार तीन में जब अटल जी की सरकार आई तो उन्होंने और ज्यादा एम्स बनाने के बारे में योजना बनाई। ये योजना स्वास्थ्य सेवाओं और मेडिकल शिक्षा में क्षेत्रीय असंतुलन को दूर करने के लिए बनाई। इस योजना को भी यूपीए सरकार ने ठंडे बस्ते में डाल दिया। बहुत ज्यादा मांग बढ़ने और देश की जनता की मांग करने पर आधे अधूरे मन से काम किया गया। किसी तरह दो हज़ार चौदह तक देश में एम्स की संख्या बढ़कर के सात पहुंची। याद रखो, यानी साठ साल में एम्स की संख्या एक से बढ़कर सात हुई। लेकिन अगले नौ वर्षों में जब हम आए तो हमने देश में एम्स की संख्या को तीन गुना बढ़ा दिया। अब बताइए, डबल इंजन सरकार की ताकत है कि नहीं है? अब देश में सात नहीं बीस एम्स है, बीस। इसके साथ ही देश में तीन नए एम्स पर तेजी से काम भी चल रहा है। यही हाल देश में मेडिकल कॉलेजों का भी था। आजादी से लेकर दो हज़ार चौदह तक देश में मेडिकल कॉलेजों की संख्या तीन सौ अस्सी थी, चार सौ से भी कम। हमें आने के बाद पिछले नौ साल में देश में मेडिकल कॉलेजों की संख्या छह सौ से भी ज्यादा हो चुकी है।